हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं वैभव श्रीवास्तव आप सभी का स्वागत करता हूं adda247 पे। Guys very very good evening दोस्तों, शुभ संध्या, वेरी वेरी गुड इवनिंग। फटाफट आ जाओ सबके सब लोग, अजय भाई, प्रकाश, सेजल, आकांक्षा, संग्राम, प्रतीक्षा, सुनीता, सबके सब लोग, बैचलर लाइफ, अपर्णा, विवेक भाई, सबको good evening, good evening, good evening बच्चों। Hi Apoorva, hi Jaspreet, good evening. Kripa Shankar भाई, good evening, good evening. Diksha ma'am, good evening. So guys सबको शुभ संध्या, वेरी वेरी गुड इवनिंग। फटाफट आ जाओ, सेशन को स्टार्ट करते हैं हम लोग। सो दोस्तों स्टार्ट करने से पहले आपको याद रखना है, जो नए दोस्त हैं हमारे, उनको सबसे पहली बात कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों आने से पहले याद रखना, श्री गणेश करने से पहले हम लोग सेशन को पहले शेयर कर लेते हैं। और गाइस लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, और कमेंट तो करना ही करना है, वो तो आपका क्या है। Hi Geetanjali, hi Julie, hi Purushottam भाई, सबको ओम ओम Dev sir good evening, hello, hi hi Amol भाई, हेलो। सो गाइस सबको सबका स्वागत है, वेरी वेरी गुड इवनिंग। फटाफट आ जाओ, जल्दी जल्दी स्टार्ट करते हैं। और गाइस प्लीज सेशन को एक बार शेयर कर लो ताकि लोग जुड़ जाएं, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबको गुड इवनिंग, गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग। तो दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं types of atm. जैसा कि हमने कल ही डिस्कस कर लिया था कि आज का जो टॉपिक है वो बेसिक होने वाला है, और types of atm, जो atm यूज करता है वो भी जान जाए कि एक्चुअली में कौन कौन किस किस प्रकार के atm होते हैं और एक्चुअल क्या क्या है atm में। तो दोस्तों I think बहुत सारे लोगों को पता होगा atm के बारे में, बट यहां पे कुछ और चीजें आज हम लोग जानेंगे atm के बारे में। दोस्तों atm के कॉन्सेप्ट के साथ साथ हम आपसे क्या डिस्कस करने वाले हैं उसके एमसीक्यूज। सो गाइस बिना लेट किए हुए स्टार्ट करते हैं, श्री गणेश करते हैं महादेव का नाम लेके। सो गाइस आते हैं atm. गाइस सबको पता होगा दोस्तों what is the full form of ATM. ATM है क्या सबको पता है। लोग कहते हैं atm से पैसा निकाल लो, atm से ये कर लो, वो कर लो, ये कर। सो गाइस atm, atm की बात करें तो atm का डेफिनेशन कभी पूछा नहीं गया है, बशर्ते हम आपको यहां पे डिस्कस करेंगे जरूर से कि गाइस एक बारी देखना दोस्तों यहां पे कि atm है क्या। सो गाइस atm का पूरा नाम है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। आप इसको, हम इसको हाईलाइट करते चल रहे हैं, आप देखते चलना। इसके बाद इसका एमसीक्यू भी है, इससे रिलेटेड एमसीक्यूज भी लेके आए हैं। हेलो आरती, हर हर महादेव बच्चे, राधे राधे। एग्जैक्टली अंशुल, अंशुल भाई इस टॉपिक से आगे में जो एमसीक्यू होगा उससे क्वेश्चन आएगा। अंशुल गुप्ता सर, इससे क्वेश्चन जरूर आएगा सर। atm से रिलेटेड क्वेश्चन आते ही आते हैं, उसका फुल फॉर्म आ जाएगा या फिर उससे रिलेटेड जो types of atm है उससे रिलेटेड क्वेश्चन आ जाएंगे, बट आएंगे जरूर सर। दोस्तों याद करना atm का पूरा नाम है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। तो दोस्तों याद करना ये तो सबको पता होगा। और ऑप्शन में दिया रहता है ऑटोमेटिक, ऑटो, जो भी है ऐसे घुमा के देता है, एनी टाइम मनी ऐसे करके नाम आता है। सो गाइस इसका पूरा नाम है automated teller machine, which is computerized machine, जैसा कि सबको पता है, which provide the customers of bank the facility accessing the account for dispensing cash, ये कॉमन है, सबको पता है यार, and to carry out other financial and non financial. Guys यहां याद रखना, financial and non financial transaction without the need to actually visit their bank branch, यानी कि बिना बैंक ब्रांच विजिट किए हुए आप सारे ट्रांजैक्शंस कर सकते हो, चाहे वो फाइनेंशियल हो या नॉन फाइनेंशियल हो। सो गाइस याद रखना, या सत्या भाई आपके कमेंट विजिबल हैं सर, हम देख नहीं पाते होंगे, कोई नहीं। सौम्या आपका स्वागत है। हेलो विनोद भाई, good evening, good evening. Alok sir, Alok Shankar sir आपसे लक्ष्मी नगर में ब्रांच में पढ़ा है। ओके आलोक सर आपका स्वागत है सर फिर से, तब भी तो अब आप ऑनलाइन पढ़ लो घर पे बैठे। सो गाइस याद रखना atm, atm का कभी पूछा नहीं गया atm का डेफिनेशन, बशर्ते आपको पता होना चाहिए atm के बारे में यहाँ पे। सो गाइस याद करते हैं, तो आगे चलते हैं। हेलो तरुण भाई, हाय, आपका स्वागत है Tarun sir. So guys ATM को पॉइंट टू पॉइंट अपडेट करते हैं हम आपसे। सो गाइस पहला पॉइंट हमारा क्या, ATM full form is automated teller machine, जो एक क्वेश्चन बन सकता है। क्वेश्चन ऐसे भी आता है, in ATM T stand for, so guys it's teller. In ATM M stand for, तो मशीन पता ही है। In ATM A stand for automatic, automated, so guys it's automated. आप होप कि आपको ये क्लियर होगा, किसी को डाउट नहीं होगा, जिनको नहीं पता होगा वो भी क्लियर है। Is uh, it enable user to withdraw cash, deposit and trans, transfer fund. Guys आपको पता होगा atm से हम पैसा भी ट्रांसफर कर सकते हैं, विड्रॉ कर सकते हैं और डिपॉजिट कर सकते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं ना CDM, cash deposit machine. So दोस्तों अब आपको याद रखना है ये चीज। गाइस नेक्स्ट पॉइंट को मूव करते हैं, दूसरे point, you can identify ATM. ये तो पता ही है यार, ये तो एडवर्टीजमेंट के लिए दिया जाता है कि ऑफिशियल वेबसाइट पे जाओ बैंक के और कहां कहां उसके atm है, आपके आसपास कहां atm होगा तो आप देख सकते होंगे। हेलो धर्मेश भाई, हाय, आपका स्वागत है धर्मेश सर। अच्छा okay, so guys next point को मूव करते हैं दोस्तों। ATM machine are available 24 into 7 365, यानी गाइस याद रखना जैसे adda247, सो गाइस जैसे याद रखना अवेलेबल है atm 24 घंटे सातों दिन 365 दिन। दोस्तों याद रखना साल के 365 दिन। ये सेफ है, जैसा कि आपको पता है atm कार्ड और एक पर्सन को जाना है बारी बारी से atm में, ये तो कॉमन चीज है, ये आपके RBI के वेबसाइट से उठाया है, तो ये बिल्कुल सेम चीज ऐसे ही मिलेगा आपको, जो आपको दिखता है आपको देख सकते हो आप, ठीक है। सो गाइस अब आते हैं मेन पॉइंट। अब आपका थोड़ा नॉलेज से देख लेते हैं atm के बारे में। atm के बारे में जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है atm से रिलेटेड इंडिया में, उसको देख लेते हैं, ठीक है। Guys total number of ATM in India stands at 2,34,244। दोस्तों ये क्वेश्चन आज तक पूछा नहीं गया, बशर्ते आपके नॉलेज के लिए आपको पता होना चाहिए कि इंडिया में टोटल atm कितने हैं मेरे साथियों, तो आपको याद रखना है 2,34,244। गाइस याद रखना एग्जैक्टली विवेक इंडिया में सबसे पहला atm लाया था एचएसबीसी, गाइस एचएसबीसी को कहा जाता है वर्ल्ड्स लोकल बैंक। क्या बोला जाता है, इसका टैगलाइन है वर्ल्ड्स लोकल बैंक, यानी कि दुनिया का लोकल बैंक, क्योंकि पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा ब्रांचेस किसी बैंक के, किसी बैंक के हैं तो एचएसबीसी का था, जिसका पूरा नाम है हांगकांग शंघाई बैंक कॉर्पोरेशन और इसका हेडक्वार्टर है लंदन में दोस्तों। हांगकांग नाम है लेकिन हेडक्वार्टर कहां पे है? लंदन में। और इंडिया में सबसे पहला atm इसी ने इंट्रोड्यूस कराया था दोस्तों, आपको याद रखना एचएसबीसी। गाइस सबसे मैक्सिमम atm किस बैंक के हैं? State bank of India. साथियों याद रखना, सबसे मैक्सिमम atm किस बैंक के हैं? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के। ये फैक्ट बता रहे हैं, अभी इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे types of atm के बारे में, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। ब्रह्मास्त्र के तौर पर, रामबाण के तौर पर यूज किया जाएगा दोस्तों types of atm. तो साथियों आपको लगे रहना है, जुड़े रहना है, कहीं भागना नहीं है। और गाइस प्लीज सेशन को एक बार शेयर कर दो ताकि लोग जुड़ सके हमारे साथ। Guys state having highest number of ATM Maharashtra, 25,651 ATM Maharashtra में है दोस्तों, highest number of ATM state है गाइस, याद रखना। और दोस्तों सबसे बड़ी बात, और एक क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आया भी है आपका, किसमें आया है? तो मणिपाल वाले में। जब आपका सिंडिकेट बैंक मणिपाल का फॉर्म आया था, उस वाले एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है कि India first talking ATM, India का पहला बात करता हुआ atm किस शहर में आया है, किस स्टेट में लाया गया था? तो मेरे साथियों आपको याद रखना अहमदाबाद। और लॉन्च किसके द्वारा किया गया था? यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। गाइस याद रखना यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा इंडिया का पहला बात करता हुआ atm. दोस्तों आप atm में जाते होंगे तो आपने देखा होगा atm में एक थोड़ा सा माइक लगाने वाला बना होता है, तो वो टॉकिंग atm के लिए होता है, यानी कि जो आ, कह सकते हो अंधे आ, अंधे हैं उनके लिए होता है, जो विजिबली डिसेबल हैं दोस्तों उनके लिए होता है ये ATM, talking ATM. So guys आपको याद रखना talking ATM Union Bank of India Ahmedabad Gujarat में सबसे पहली बार लॉन्च किया गया था। तो गाइस ये आपके इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो आपको जानना जरूरी था। दोस्तों यूनियन बैंक ऑफ इंडिया याद रखना, जिस जिस बैंक के नाम के लास्ट में इंडिया वर्ड स्टैंड करे उनका हेडक्वार्टर कहां जाएगा? मुंबई। केवल एक को छोड़ के, यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया को छोड़ के बाकी के सारे बैंकों के हेडक्वार्टर मुंबई। जैसा कि हमने कई बार ये डिस्कस किया होगा, वैसे नहीं होगा तो इसका फिर से ट्रिक हम बता देंगे बैंकों के हेडक्वार्टर्स का, वो आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं, यहीं इसी टाइमिंग पर शाम के 6 बजे मिलेगा, कहीं और नहीं मिलेगा दोस्तों। ठीक है, अब आते हैं हम लोग आपसे डिस्कस करते हैं types of ATM. गाइस आपको बता दें, अगर हम types of atm की बात करें, आपको बता दें इसके बाद इसके आगे में ये मत सोचना कि सर लिखेंगे केवल, इसके आगे में बहुत सारे atm हैं, हम आपको बताएंगे। वैसे फिलहाल हम आपको अभी लिख के बता रहे हैं कुछ चीजें जो हम लोग डिस्कस करते हैं और हमें और आपको वो चीजें बुक में मिलती हैं। गाइस कहां पे मिलती हैं? बुक में वो चीजें मिलती हैं, हम लोग जो देखते रहते हैं। तो साथियों देखते चलना मेरे साथ।
आ, देखते हैं इस सर में गाइस types of ATM की बात करें, तरुणजीत दत्ता सर अभी हम आपसे डिस्कस करते हैं सर, हम आपसे बताते हैं सर सीटी का सिलेबस क्या होने वाला, सर बताते हैं, बस वेट कीजिए थोड़ा, अभी देख लेने तो गड़बड़ हो जाएगा। गाइस types of ATM की बात करें तो यहां पे अगर अकॉर्डिंग टू बुक और अकॉर्डिंग टू जो बड़े-बड़े ऑथर हैं, जो स्कॉलर्स रहे हैं, उनके थ्रू अगर हम माने या बैंकों के थ्रू माने तो दोस्तों आपको याद रखना है यहां पे तीन टाइप के ATM होते हैं। एक होता है कौन, बैंक ऑन्ड ATM, ठीक है, एक होता है बैंक ऑन ATM, एक होता है व्हाइट लेबल ATM. साथियों आपको याद रखना है व्हाइट लेबल ATM, और एक होता है गाइस क्या, एक होता है ब्राउन लेबल ATM, एक होता है ब्राउन लेबल ATM. सो गाइस आपको यह ध्यान रखने वाली बात है, तीन टाइप के ATM होते हैं अकॉर्डिंग टू बुक अगर हम चलते हैं तो, अकॉर्डिंग टू बुक गाइस ये, यही चीज देखने के बाद हम आपको सारा ATM टाइप दिखाएंगे, डोंट वरी, आपको भटकने की जरूरत नहीं है, फिलहाल सुनते चलना, सुनते चलना, बिल्कुल टू द पॉइंट, एक एक पॉइंट आपको अपडेट रखना है। सो गाइस आपको बता दें बैंक ऑन ATM की बात करें, ये वो ATM होते हैं गाइस जिसमें सब कुछ, यानी कि अगर कोई ATM आप लगाते हो, मेरी बात गौर से सुनना, अगर ये ATM है, आपने यहां पे ATM मशीन लगाया है, ठीक है, ये आपने रूम ले रखा है, इसमें कैमरा लगा है, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी है, रूम का रेंट जा रहा है, ठीक है, मेंटेनेंस जा रहा है, <clears throat> सब कुछ हो रहा है। ऐसा ATM जिसमें बैंक का लोगो लगा है और टैगलाइन लिखा हुआ है, जिसमें बैंक सारे खर्चे बेयर कर रही है, वैसे ATM को बोलते हैं हम लोग बैंक ऑन्ड ATM. क्या बोलते हैं हम लोग? बैंक ऑन्ड ATM. यानी गाइस जिसमें बैंक का लोगो लगा होता है, सारी चीजें, यानी कि बैंकों के द्वारा लगाया हुआ ATM बैंक ऑन ATM कहा जाता है, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं हम लोग? Bank on ATM. क्वेश्चन आपसे यही पूछेगा बैंक ऑन ATM में लोगो होता है, तो जी हां सर, बैंक ऑन ATM में लोगो होता है साथियों आपका, यह ध्यान रखना है। बैंक अपनी टैगलाइन लगाते हैं, सारे खर्चे बियर करते हैं, कौन? बैंक खुद, क्योंकि वो खुद का ATM लगाए होते हैं, यहां पे कोई थर्ड पार्टी नहीं होती, कोई एजेंट नहीं होता यहां पे। अगर व्हाइट लेबल ATM की बात करें गाइस, व्हाइट लेबल ATM की बात करें तो ऐसा ATM जो एनबीएफसीज के द्वारा चलाया जाए। दोस्तों ये क्वेश्चन आपको याद रखना है, सबसे ज्यादा बार एग्जाम में पूछा हुआ है मेरे भाई, याद रखना बंधुओं, मेरे लाल पेड़ों, याद रखना, सबसे ज्यादा बार क्वेश्चन पूछा हुआ है, सबसे ज्यादा white label ATM. Guys white label ATM किसके द्वारा मैनेज किया जाता है, किसके द्वारा चलाया जाता है, तो एनबीएफसीज के द्वारा। What is the full form of NBFCs? तो गाइस आपको याद रखना है नॉन।
Non banking financial companies. Guys याद रखना, नॉन banking फाइनेंशियल कंपनी, ऐसे याद रखना, ऐसे ऐसे कंपनियाँ जो गाइस कंपनीज एक्ट, ऐसे याद रखना किसमें मेंशन हुआ है, कंपनीज एक्ट 1956, जो आज में क्या चल रहा है 2013। सो गाइस आपको याद रखना एनबीएफसी क्या का पूरा नाम क्या है, नॉन banking फाइनेंशियल कंपनी, जो कंपनीज एक्ट 1956 में मेंशन है, जो आज में क्या चल रहा है, कंपनीज एक्ट 2013। सो गाइस आपको याद रखना ऐसे atm कौन लगाता है, व्हाइट लेबल। और इसका एग्जांपल बता दें, इसका एग्जांपल है दोस्तों कौन सा, मुथूट फाइनेंस। दोस्तों ये बैंक नहीं है, बैंक नहीं है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है, लेकिन atm का काम करता है, ये एजेंट के तौर पर काम करता है, कह सकते हो आप। ये कमीशन बेस्ड होते हैं गाइस, ऐसे atm कमीशन बेस्ड होते हैं, इसमें सारा मेंटेनेंस गाइस याद रखना, रेंट, कैमरा का जो भी मेंटेनेंस होगा, जो आपका इलेक्ट्रिसिटी का जो बिल आएगा, सब कुछ सारा खर्चा कौन बियर करेगा, ये एनबीएफसीज बियर करेंगी ऐसे atm में दोस्तों, आपको याद रखना। और इसमें बैंकों का लोगो भी नहीं होता, ना तो बैंकों के टैगलाइन होते हैं। रवीना सिंह मैम एग्जैक्टली बच्चे, ये मेंस के लिए ही फोकस है बच्चा, आपको कहीं और नहीं, atm से सब कुछ क्लियर हो जाएगा बच्चे, यहां पे कहीं और जाने की जरूरत नहीं होता होगा आपको। एनीवे हम बात करते हैं बैंक ऑन्ड हुआ, आई होप कि क्लियर हो गया होगा। व्हाइट लेबल atm ये भी आपका क्लियर हो गया होगा। गाइस याद रखना ऐसे atm जो एनबीएफसी के द्वारा लगाए जाते हैं, that's it. Muthoot finance, Tata Indicash. अब कभी-कभी क्वेश्चन पूछा जाता है what is the difference between NBFC and bank, तो हम इसका एनबीएफसी के लिए एक अलग से सेशन लेके आएंगे जिसमें आपको सारा चीज डिस्कस करेंगे। ज्यादा लंबा सेशन नहीं होगा, आधे घंटे का सेशन होगा जिसमें हम आपको सारा कुछ शेयर कर देंगे। तो एनबीएफसी एक अलग से टॉपिक ही पढ़ा देंगे, डोंट वरी। बशर्ते आप ऐसे याद रखना, ऐसा इंस्टीट्यूशन जो नॉन banking फाइनेंशियल कंपनीज होते हैं उनके द्वारा जो atm लगाया जाता है नोन एज व्हाइट लेबल। और गाइस ब्राउन लेबल atm कौन होते हैं ये भी ध्यान रखना, ठीक है। गाइस ब्राउन लेबल atm की बात करें तो ब्राउन लेबल atm वो होते हैं गाइस जिसका हार्डवेयर, जिसका hardware owned by, owned by service provider, यानी कि सपोज that service provider कोई भी हो सकता है, थर्ड पार्टी भी हो सकता है। दोस्तों याद रखना, ऐसा ब्राउन लेबल atm वो atm होते हैं जिसका हार्डवेयर सर्विस प्रोवाइडर दे, हार्डवेयर सारा यानी कि atm का जो मशीन है वो सर्विस प्रोवाइडर लगाए। सर्विस प्रोवाइडर कोई भी हो सकता है, जैसे डाइबोल्ड है आपका, आ, कोई और कंपनियां हैं, कोई सा भी हो सकता है। एग्जैक्टली सागर भाई, ये SBI के लिए है सर, ये सेशन स्पेशली SBI के लिए। और गाइस याद रखना, और इस atm में बैंक का लोगो होता है और टैगलाइन भी होता है, बैंक की ब्रांडिंग भी होती है। यानी कि मेरी बात गौर से सुनना, बैंक ऑन atm में लोगो और ब्रांडिंग होती है, ब्राउन लेबल atm में भी लोगो और ब्रांडिंग होती है, बट व्हाइट लेबल atm में लोगो और ब्रांडिंग नहीं होता, याद रखना। बैंक ऑन atm में सारा खर्चा बैंक उठाती है, बट ब्राउन लेबल atm में सारा खर्चा सर्विस प्रोवाइडर उठाती है, और व्हाइट लेबल atm में, व्हाइट लेबल atm में सारा खर्चा कौन उठाता है? तो सर्विस प्रोवाइडर जो एनबीएफसी होता है वो उठाती है, और बैंक से उससे क्या लेती है? कमीशन लेती है। I hope कि आपको ये क्लियर हो गया होगा, ठीक है। एग्जैक्टली तमन्ना बच्चे, ये लीज पर लिया जाता है ब्राउन लेबल, एग्जैक्टली। अब आते हैं गाइस नेक्स्ट पॉइंट। अब हमारे यहां और सारा अगर हम गूगल करते हैं how many types of ATM, तो बड़े सारे atm के नाम आते हैं, जिसमें एक नाम आता है ऐसे, पहला होता है, पहले तो बेसिक तीन चीजें ध्यान रखना, ये तीनों atm के बारे में आपको बेसिक याद रखना है साथियों। अब आते हैं हम लोग ऑन साइट atm, जो हम लोग, जो हम लोग यहां पे डिस्कस करते हैं। ऑन साइट atm की बात करें गाइस, ऑन साइट atm की बात करें तो ATM machine which exist within the premises of bank, यानी कि ये बैंक है, जैसे कि आपको यहां पिक्चर दिख रहा है, ये बैंक है, ठीक है, आपको ये पिक्चर दिख रहा होगा, ये बैंक है, बैंक के ही प्रेमाइसिस में क्या है? atm है, known as on site ATM. ऐसे atm को क्या बोलते हैं हम लोग? ऑन साइट atm, यानी जो बिल्कुल साइट पर ही है, यानी कि बैंक के प्रेमाइसिस में ही हो, जो बैंक है उसी के प्रेमाइसिस में कहीं कोने पे देखो atm हो उसी बैंक का, known as on site ATM. Guys आपको याद रखना है ये चीज, पॉइंट टू पॉइंट अपडेट करते चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, अगले पॉइंट की ओर मूव करते हैं। अगला पॉइंट हमारा off site ATM. Guys off site ATM की बात करें, ऐसा ATM, off site ATM means the machine which operates outside the bank premises, यानी कि बैंक कहीं और है, बैंक दो तीन किलोमीटर दूर है और आपका atm जगह नहीं मिला बैंक को, तो बैंकों ने अपना atm एक जगह अलग से लगा दिया। ब्राउन लेबल पुनः बता दीजिए सर, पीएम भाई का क्वेश्चन है सर। ब्राउन लेबल को ऐसे समझिएगा पीएम भाई कि ब्राउन लेबल atm वो atm होते हैं जिसमें बैंक अपनी लोगो और ब्रांडिंग कराती है, पहला चीज, बट इसका जो हार्डवेयर होता है वो दूसरा सर्विस प्रोवाइडर होता है, यानी कि बैंक का नहीं होता। मेंटेनेंस की बात करें साथियों, मेंटेनेंस की बात करें तो इसमें मेंटेनेंस बैंक नहीं लेता, वो सर्विस प्रोवाइडर देता है, ठीक है, याद रखिएगा सर इसमें। और व्हाइट लेबल atm में होता है, सब कुछ सर्विस प्रोवाइडर है, थर्ड पार्टी के बीच होता है, एनबीएफसी के बीच होता है। गाइस प्लीज सेशन को लाइक करो, ज्यादा से ज्यादा सेशन को शेयर करो मेरे बच्चों, मेरे लाल पेड़ों। और गाइस याद रखना, और जो नए दोस्त हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। गाइस जो नए लोग होंगे बेल आइकन को प्रेस करना ताकि डेली शाम के छह बजे वाला सेशन आपको मैसेज चला जाए कि भाई banking की क्लासेस शुरू हो गई हैं, हमें फटाफट जहां भी है दो मिनट के लिए या फिर सॉरी एक घंटे के लिए आपको टाइम निकाल लेना, दो मिनट बोल रहे हैं, दो मिनट के लिए एक बार देख लेना कि छह बजे किसका नोटिफिकेशन आया।
सुराजीत सर सबका पीडीएफ, सुराजीत मैंने पीडीएफ शेयर कर दिया, अभी कुछ टेलीग्राम में कुछ इशू चल रहा है सर, डोंट वरी, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप क्लिक करके ज्वाइन कर लेना, आपको सारा पीडीएफ किसी भी टाइम का मिल जाएगा, आप डे के हिसाब से निकाल सकते हो सर, निश्चिंत रहो आप, आपका पीडीएफ कहीं नहीं जाएगा सर, ठीक है। Anyway guys off site ATM वो होता है, देखो ऑन साइट की हमने बात किया तो गाइस ऑन साइट ATM जो प्रेमाइसिस में हो, ऑफ साइट ATM वो होते हैं जो प्रेमाइसिस से थोड़ी दूरी पर हो, that's it guys, known as off site ATM, आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, अब आते हैं गाइस मोबाइल ATM. दोस्तों ये क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछा जाता है इंटरव्यू में। मोबाइल ATM जैसे नाम से ही है, ठीक है। मोबाइल ATM की बात करें तो मोबाइल ATM दोस्तों याद रखना ये ऐसा ATM है जो नाम से ही लग रहा है मोबाइल ATM, ठीक है। So guys stand alone ATM basis, exactly Pratiksha stand alone basis. या बच्चे हम बात करें मोबाइल ATM की बात करें तो आपने गौर किया होगा आजकल कोविड 19 की वजह से क्या हो रहा है, बहुत सारे भीड़ लग रहे हैं ATM के बाहर, ATM के ब्रांचेस के बाहर। तो गवर्नमेंट ने क्या किया, सारे सॉरी गवर्नमेंट करे बैंकों ने क्या किया, बैंकों ने अपने मोबाइल ATM लॉन्च कर दिए दोस्तों। अब आपकी कॉलोनी के मोड़ पर आके गाड़ी खड़ी रहती है ऐसे, ये गाड़ी बना देते हैं ऐसे हम लोग, ठीक है, गाड़ी खड़ी रहती है और यहां पे बना होता है और यहां से हम लोग पैसा निकालते हैं। सो गाइज ये याद रखना, ऐसे ATM जैसे आपको यहां पे पिक्चर में दिख रहा होगा पंजाब नेशनल बैंक का ATM दिख रहा है, लोग यहां भी लाइन लगा के खड़े हैं बसरते, ऐसा कुछ नहीं है। सो गाइज बट आपको ध्यान रखना है Punjab national bank, Punjab national bank अपने क्या कर रहा है, ऐसे कर रहे हैं, तो इनफैक्ट पंजाब ही नहीं सारे बैंक अपने मोबाइल ATM लॉन्च कर रहे हैं, आपकी कॉलोनी के सामने क्या कर रहे हैं, लाके लगा देंगे, आपको जरूरत है तो पैसा निकाल लो, कहीं आपको दूर जाने के ट्रेवल करने की जरूरत नहीं होगा, आपके घर के सामने आसपास पड़ोस में जा सकता है। So guys known as mobile ATM, नाम से समझ आ रहा मोबाइल कहते हैं मोबाइल banking जो आप अपने हाथ में है, तो मोबाइल ATM आपके कॉलोनी के मोड़ पे, आपके नुक्कड़ पे, आपके चौराहे पर मिल जाएगा ऐसे ATM. और गाइस कोविड 19 सिचुएशन में, ऐसे दौर में बैंकों ने बहुत ज्यादा मोबाइल ATM को ही प्रीफर करना जरूरी समझा है। सो गाइस आपको याद करना मोबाइल ATM, ये भी एक एग्जांपल है गाइस, याद रखना। एग्जैक्टली बच्चे प्रतीक्षा, इंडिया का पहला मोबाइल ATM लॉन्च करने वाला बैंक है आईसीआईसीआई। इसी ने गाइस ठीक है बैंक ऑन व्हील कॉन्सेप्ट भी लॉन्च किया था। बैंक ऑन व्हील गाइस याद रखना, बैंक ऑन व्हील कॉन्सेप्ट भी इसी ने लाया था। अच्छा पीएम भाई बैंक वैन जबरदस्त बनाया, अच्छा क्या करें, थोड़ा बहुत कलाकारी करते रहते हैं, ठीक है। अब आते हैं, देखो फिर से आ गया वही व्हाइट लेबल ATM. दोस्तों याद रखना, ठीक है गाइस, व्हाइट लेबल ATM की बात करें तो व्हाइट लेबल फिर से आ गया जो हम लोग अभी डिस्कस कर रहे हैं। देखो आपको पिक्चर में दिख रहा होगा मुथूट फाइनेंस है यहां पे, यहां पे इंडी कैश है, इंडिया फर्स्ट है, ये सारे गाइस क्या है, ये एनबीएफसी है। एनबीएफसी दोस्तों याद रखना, हम आपको थोड़ा सा समरी बताते चल रहे हैं।
और रोशन भाई ये सब फोटो मिल जाता है, ये सब फोटो देख के निकाल लेते हैं। गाइस एनबीएफसी की बात करें, एनबीएफसी जैसे कि नॉन, यहां पे लिखा हो नॉन banking फाइनेंशियल कंपनीज के द्वारा प्रोवाइड किए जाते हैं। हमने बताया इसमें बैंक का लोगो नहीं होता, बैंक अपनी ब्रांडिंग नहीं करती, बैंक अपनी ब्रांडिंग नहीं करती, ना तो बैंक का लोगो होता है। गाइस याद रखना इसमें आप पिन चेंज कर सकते हो, नो डाउट इसमें पिन चेंज कर सकते हो। सो साथियों आपको याद रखना है, ठीक है। और आपको बता दें एक चीज और, एक चीज और बता दें, आपको ध्यान रखना है व्हाइट लेवल ATM का सारा सारा खर्चा, सारा कुछ, सब कुछ कौन प्रोवाइड, कौन बेयर करता है? एनबीएफसी बेयर करती है। बैंकों से इसमें कोई लेना देना नहीं होता दोस्तों, आपने ध्यान रखना है ये चीज। हम आपको थोड़ा सी चीज यहां पे बताते चल रहे हैं एनबीएफसी और बैंक को ऐसे याद रखना, एनबीएफसी को देखते चलना। गाइस एनबीएफसी डिमांड डिपॉजिट में वर्क नहीं करता। गाइस सुनते चलना, एक समरी चार पांच पॉइंट बता रहे हैं दोस्तों, याद रखना। एमडी ऐसे याद रखना, हमें आपको बताते चल रहे हैं, यहां पे देखते चलो, एनबीएफसी आपको क्लियर हो जाएगा। Guys एनबीएफसी डिमांड डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं करता। जो डिमांड डिपॉजिट में क्या, कासा यानी करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट एक्सेप्ट नहीं करता। गाइस आपको ध्यान रखने वाली बात है दोस्तों, आपको अच्छे से अपडेट रखना है। दूसरा बताएं हम गाइस एनबीएफसी, एनबीएफसी की बात बता रहे हैं दोस्तों, ध्यान रखना। NBFC term deposit work, term deposit use करता है, एक्सेप्ट करता है, आपको ध्यान रखना है। जैसे कि क्या, राफा, राफा का पूरा नाम आरडी रिकरिंग अकाउंट, एफडी यानी fixed deposit account. So guys आपको याद रखना है। हनी मधु सर ब्रांडिंग क्यों यूज नहीं होता है? हनी बच्चे इसलिए यूज नहीं होता ब्रांडिंग क्योंकि इसमें तो सारा एनबीएफसी कर रहा है, बैंकों का कोई लेना देना, बस बैंक अपना कैश मैनेजमेंट देखती है और कुछ भी नहीं देखती बाबू, इसलिए ब्रांडिंग नहीं करती व्हाइट लेवल ATM में। लेकिन आप बैंक ऑन और ब्राउन लेवल में दोनों में ब्रांडिंग बैंक करती है, याद रखना इस चीज को, ठीक है। टर्म डिपॉजिट मतलब आरडी और एफडी। गाइस आपसे बता दें IBPS Clerk मेंस का क्वेश्चन था, थोड़ा अंदर घुस के पूछा था कि एनबीएफसी मैक्सिमम डिपॉजिट कितने दिन का एक्सेप्ट करती है। सो गाइस मिनिमम दोस्तों याद रखना, मिनिमम 12 मंथ, मंथ में मेंशन किया जाता है दोस्तों, minimum is 12 months and maximum is 60 month. अब आपको लगेगा सर आप क्यों पहेलियां बुझा रहे हो, आप सीधे सीधे बोलो ना, सीधे सीधे बोलो कि सर एक साल और पांच साल, बट बच्चे यहां पे मंथ्स मेंशन किया जाता है दोस्तों, याद रखना यहां पे मंथ मेंशन किया जाता है, 12 महीने और 60 महीने। कौन? टर्म डिपॉजिट। मेरी बात सुनते चलना, दो पॉइंट हो गए। तीसरा, एनबीएफसी ATM प्रोवाइड नहीं करता। अरे कैसे ATM दे देगा यार, ATM कार्ड कैसे दे देगा जब करंट और सेविंग अकाउंट ही नहीं ओपन कराता तो ATM कहां से दे देगा? तो क्लियर कट सी बात, ATM नहीं देता ये, याद रखना।
याद रखना, चौथा पॉइंट याद रखना, ये भी दोस्तों याद रखना एनबीएफसी, ठीक है, एनबीएफसी की बात करें गाइस, याद रखना एनबीएफसी की बात करें तो एनबीएफसी लोन देता है बट इंटरेस्ट रेट क्या होता है, हायर होता है। इसका क्या होता है, इंटरेस्ट रेट इसका हायर होता है। मेरी बात समझ में आ रही है हम क्या बोल रहे हैं? तो ये कुछ कुछ पॉइंट्स हैं एनबीएफसी के, जैसे Muthoot finance, Future Group, Tata Indicash, guys Bajaj Allianz, ये सारे क्या एग्जांपल है एनबीएफसी की, नॉन banking फाइनेंशियल कंपनीज के एग्जांपल हैं। और दोस्तों याद रखना ये कंपनियां रजिस्टर होती हैं कंपनीज एक्ट 1956 गाइस, जो बदल के हो गया कंपनीज एक्ट 2013, अमेंडमेंट लाया गया 56 में, अब 13 हो गया। राम राम, हेलो भाई, हर हर Mahadev sir. So guys I hope कि आपको क्लियर होगा। कोई क्वेश्चन कोई डाउट यहां से यस और नो फटाफट जवाब दो। अगर कोई क्वेश्चन है फटाफट कमेंट में पूछो, दो मिनट का टाइम देते हैं हम आपको। फटाफट से नेक्स्ट पॉइंट को मूव करते हैं साथियों, ताकि क्योंकि अभी बहुत सारी चीजें डिस्कस करनी है हमने आपको। इसके बाद आपका एमसीक्यू है, इसके बाद आपके एमसीक्यू है जो हम आपसे डिस्कस करेंगे। एग्जैक्टली प्रतीक्षा, इसका इंटरेस्ट रेट हाई होता है बच्चे, आपको ध्यान रखना है। I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा। एग्जैक्टली स्वाति, लेकिन स्वाति सर्राफ का क्वेश्चन है सर लोग तो एनबीएफसी में क्यों जाएंगे फिर? स्वाति मैम बैंकों में बहुत नौटंकी होता है, आज भी गांव के क्षेत्रों में बहुत ज्यादा एनबीएफसी वर्क करता है बाबू, आपको बता दें एनबीएफसी बहुत ज्यादा, क्योंकि बैंकों में लोग जाने से कतराते हैं, ये लुभावने ऑफर दे देते हैं और उसके बाद कस्टमर्स को फांस लेते हैं, ऐसे कह सकते हो आप। ओके, क्या no sir, no sir, no sir, क्या नो सर? अब बताओ, जो नहीं समझ में आया फटाफट कमेंट करो। नेक्स्ट पॉइंट को मूव करते हैं गाइस, ग्रीन लेबल atm की बात करें गाइस, एग्जैक्टली सुरभि कोई नहीं लेता लोन, लेकिन ये क्या होता है इंटरेस्ट रेट हायर रखते हैं, लेकिन इसमें कंडीशंस कम होते हैं इनके, इसीलिए लॉलीपॉप ले लेता है लोग। सर चित्रसेन सर आपको बता दें इसमें सर इनका इंटरेस्ट रेट अबाउट 11% 12% के अप्रॉक्स होता है, ठीक है। आते हैं ग्रीन लेबल atm की बात करें, इसको सुनना, green label ATMs are provided for agriculture transactions. Guys ऐसे याद रखना, जब एग्रीकल्चर ट्रांजैक्शंस करने होते हैं उसके लिए ग्रीन लेबल atm होता है, दैट्स इट। अगर आपको ठीक है, सो गाइस याद रखना ग्रीन लेबल atm की बात करें तो गाइस ग्रीन लेबल atm ऐसे याद रखना एग्रीकल्चर ट्रांजैक्शंस को प्रमोट करता है दोस्तों, याद रखना है, ठीक है, याद रखना ये चीज। आपको बता दें ऐसे याद रखना, किसी ने क्वेश्चन किया सर एनबीएफसी से रिलेशन क्या होता है बैंक से, पीएम भाई का क्वेश्चन है। आपको बता दें पीएम भाई ऐसे समझना, यही एनबीएफसी अगर 10 साल का अनुभव ले लेते हैं, यही कल को RBI इनको अगर लाइसेंस के लिए अप्लाई करेंगे तो इनको बैंक बना देगी RBI, याद रखिएगा सर ये। अब बशर्ते उनके पास 500 करोड़ रुपए होना चाहिए, याद रखिएगा 10 साल का अनुभव 500 करोड़ का कैपिटल होनी चाहिए तो उनको बैंक बना देगा, याद रखना। यही यही अंतर होता है सर एनबीएफसी और बैंक में। अभी ये बैंक नहीं है, इनको शैडो banking के रूप पे तौर पे भी कहा जाता है, शैडो बैंकर कहा जाता है एनबीएफसी को।
शैडो बैंकर यानी कि परछाई के तौर पर काम करते हैं, बट बैंक नहीं होते सर, याद रखिएगा। एग्जैक्टली हनी, ये कह सकते हो बाबू आप। नेक्स्ट पॉइंट को मूव करते हैं। गाइस ऑरेंज लेबल ATM की बात करें साथियों, ऑरेंज लेबल ATM वो ATM होते हैं जो शेयर ट्रांजैक्शंस प्रोवाइड करते हैं। शेयर ट्रांजैक्शंस कर सकते हो आप जिन एटीएम्स के through. Guys orange label ATM, ठीक है, ऐसे याद रखना, ऑरेंज लेबल ATM वो ATM होते हैं जिसमें शेयर ट्रांजैक्शंस, गाइस याद रखना बिटकॉइंस ऐसे कह सकते हो, इससे ट्रांजैक्शंस कर सको, वो ATM किस नाम से जाने जाते हैं? ऑरेंज लेबल ATM. आप सुनते चलना, green label agriculture, orange label share, white label तो एनबीएफसी के द्वारा, और ब्राउन लेबल अभी हमने आपको बताया, अभी आगे फिर से ऑन साइट ऑफ साइट आपको क्लियर हो गया होगा, और ऑरेंज लेबल याद रखना। अब आता है पिंक लेबल। दोस्तों पिंक लेबल बहुत कॉमन है, बहुत बहुत कॉमन है। I think आपको पता होगा जो यूपी से होगा, योगी आदित्यनाथ, योगी आदित्यनाथ आपको पता होगा, वेन डीजल के चचेरे भाई, इनको ऐसे लगता है। राजेश्वरी कनौजिया, अड्डा का ATM. या गाइस आपको बता दें योगी आदित्यनाथ, इनको हम आ, इसलिए बोलते हैं कि <laughs> ये वैन डीजल के चचेरे भाई लगते हैं। थोड़ा आप गौर से देखो तो वैन डीजल को अगर गेरुआ कलर पहना दो तो बिल्कुल योगी आदित्यनाथ दिखेंगे, थोड़ा सा हाइट बढ़ा दो बस। सो गाइस आप यहां पे, अच्छा अड्डा का ATM, हाँ अड्डा का ATM है ये। एनीवे सो गाइस हम बात कर रहे थे, आपने देखा होगा पिंक टॉयलेट यूज किया गया, पिंक टॉयलेट वर्ड इंडिया में यूज किया गया कहां पर? नोएडा में। अगर कोई नोएडा से होगा तो पता होगा, new Okhla industrial development authority Noida. अगर गाइस कोई नोएडा से होगा तो आपको पता होगा पिंक टॉयलेट नोएडा में है। किसने? योगी आदित्यनाथ ने लॉन्च किया था, स्पेशली फॉर किसके लिए? वुमेन के लिए। गाइस फिर अगर हम बात करें पिंक बस, पिंक बस किसके लिए लॉन्च किया गया था? महिलाओं के लिए। कहां पे? यूपी में योगी आदित्यनाथ ने लॉन्च किया था। सो गाइस आपको याद रखना है, ठीक है, आप, आपको तो दोस्तों याद रखना है। तो ये पिंक लेबल ATM किसके लिए है? तो पिंक लेबल ATM का नाम आएगा तो आंख बंद करके ठोक देना, किसके लिए होगा ये? महिलाओं के लिए होगा दोस्तों, याद रखना है। आ, हनी जिससे हम लोग कैश निकालते हैं वो किस कैटेगरी में आते हैं? और किसी का क्वेश्चन है सर जिससे हम लोग हनी मधु, अच्छा सागर भाई का पूछ रहे हैं ग्रीन लेबल ATM कौन सा बैंक प्रोवाइड करता है? ग्रीन लेबल ATM नॉर्मली ग्रामीण क्षेत्रों में आप जाओगे सर तो वहां पे मिल जाएगा सर आपको, वहां पे सारे बैंक ऑलमोस्ट प्रोवाइड करते हैं ग्रीन, बस आपको बोलना पड़ेगा सर उसके लिए, उसमें कुछ नहीं होता, बस नाम डाल देते हैं ATM के ऊपर ग्रीन लेबल, आप नॉर्मली निकाल सकते हो सर आप। अच्छा, और यहां पे किसी का क्वेश्चन था कि हम लोग जो यूज करते हैं कौन सा ATM, अगर वहां पे बैंक का लोगो और ब्रांडिंग है तो याद रखना वो बैंक ऑन ATM है। और अगर हम लोग बैंक में जाते हैं जहां पे ब्रांडिंग और लोगो होता है, और ऑलमोस्ट हम लोग कह सकते हो ब्राउन लेबल ATM ही यूज करते हैं। कौन ATM यूज करते हैं? Brown label. सो गाइस आपको याद रखना है।
2020 में नीलू यादव 2020 में लॉन्च हुआ है बच्चे। नेक्स्ट पॉइंट फिर से आ गया ब्राउन लेबल, देख लो यहां पे brown label ATM teller machine, automated teller machine where hardware, guys याद रखना हार्डवेयर आप and the ATM machines lease or owned by a service provider. However, cash management and connectivity to banking network is offered by sponsor bank. जिस बैंक का atm है, सपोज that ये यूनियन बैंक ऑफ इंडिया है, अगर इस बैंक का atm और, और हार्डवेयर सब कुछ जो अंदर लगा हुआ है हार्डवेयर, वो सब कोई दूसरी बंदा है, यानी कि एजेंट कोई दूसरा बंदा है उसने लगाया, अगर इसमें कैश और जो सारी कनेक्टिविटी है ये बैंकों का होता है, वो बैंक हमारा ब्राउन लेबल atm कहा जाता है गाइस, जैसा कि हमने बताया। फिर से सुन लो, कुछ लोगों को डाउट हो रहा होगा बैंक ऑन और याद रखना बैंक ऑन्ड और ब्राउन लेबल में। सो दोस्तों फिर से सुन लो, इसमें भी लोगो लगाता है, ब्रांडिंग करता है, और गाइस याद रखना इसमें भी लोगो लगता है और बैंक ब्रांडिंग करती है। गाइस ब्राउन लेबल atm को पहचानना थोड़ा मुश्किल होता है हमें और आपको, क्यों? क्योंकि ये बैंक ही बता सकता है एक्चुअल में किसकी सॉफ्टवेयर है, क्या है, किसका हार्डवेयर है, ये चीज हम लोगों को समझ में नहीं आता। बशर्ते उस हार्डवेयर पे, बैंकों के हार्डवेयर पे नाम लिखा होता है या फिर उसमें लिखा होगा कि अगर कोई प्रॉब्लम होती है atm से रिलेटेड आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हो, वहां पे आप समझ सकते हो कि एक्चुअल में ये कहां पे है। अगर कोई दूसरा बंदा है तो आप समझ लेना कि ये ब्राउन लेबल है। अगर बैंकों ने अपना खुद का नंबर दिया है तो समझ लेना है खुद के बैंक का, यानी बैंक ऑन्ड है। गाइस याद रखना इसमें सारी कनेक्टिविटी, सारा मेंटेनेंस सब कुछ बैंक का होता है। इसमें मेंटेनेंस, सर्विस, जो रेंट और कैमरे का जो भी मेंटेनेंस होता है वो सब इस, जो वो बंदा होता है यानी सर्विस प्रोवाइडर होता है उसका होता है, ठीक है। या एग्जैक्टली योगिता डेली क्लासेस होती है शाम के छह बजे बच्चे, आप डेली शाम के सिक्स पीएम पर अवेलेबल रहो बाबू, आप डेली की डेली, ओके। अब आते हैं दोस्तों एमसीक्यूज के ऊपर। अब गाइस फटाफट एमसीक्यूज का जवाब देना शुरू करो। आपके स्क्रीन पर आ क्वेश्चन ये, फटाफट जवाब दे दो। Which of the following facility is available at white label ATM? Cash deposit, regular bills payment, mobile recharge, pin change, none of the above. Guys जवाब दो, which of the following facility is available at white label ATM? Guys question का पीडीएफ आपको मिल जाएगा सनंद भाई, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहां से टिक करके ज्वाइन कर सकते हो टेलीग्राम, और वहां पे दोस्तों जाके आप क्या कर सकते हो, ले सकते हो पीडीएफ आप, डोंट वरी आपको पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। Which of the following facility is available at white label ATM? और यहां पे लोगों के कमेंट, अभी कमेंट हमको चेक करना है, आप लोग please guys start MCQ start करने से पहले सो प्लीज दोस्तों एक बार इस सेशन को शेयर कर दो, और एक बारी जो लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें गाइस, ताकि आपको लाइव नोटिफिकेशन मिलता रहे गाइस। और कमेंट में जरूर बताएं, कमेंट तो हो ही जाएगा फिलहाल, वो तो सेकेंडरी थिंग है। पहले सेशन को लाइक करना जरूरी है और शेयर करना बहुत जरूरी है, नहीं तो माता रानी पाप देंगी। और यहां पे सबके जवाब सही आ रहे हैं, बात करते करते मेरे को क्लियर हो गया यहां पे, वेल डन। यहां पे पूछा व्हाइट लेवल atm में कौन सी फैसिलिटी अवेलेबल होती है एक्चुअली। सो दोस्तों ये होता नहीं है, ये होता बिल्कुल नहीं है, मोबाइल रिचार्ज तो बिल्कुल ही नहीं होता। It's correct answer is pin change, option D is the correct answer. White label ATM किसके द्वारा मैनेज किया जाता है? एनबीएफसी के द्वारा, नॉन banking फाइनेंशियल कंपनीज के द्वारा ये व्हाइट लेबल atm मैनेज किए जाते हैं मेरे साथियों, आपको याद रखना है। मेरा नाम है वैभव श्रीवास्तव, आप यूट्यूब पे डालो वैभव सर, आपको दिख जाएगा, थोपड़ा मेरा हमेशा पता पता दिख जाएगा आपको बच्चे, कहीं और जाने की जरूरत नहीं। डेली शाम में 6 पीएम पर हम अवेलेबल हैं बाबू, आप फॉलो कर सकते हो। अच्छा सज्जन भाई बोल रहे हैं वन रिक्वेस्ट मॉर्निंग। अच्छा सज्जन भाई मॉर्निंग का शिफ्ट खाली नहीं है यार, किसी टाइम पे आ, खाली नहीं, अदरवाइज जरूर आते सर, हम आपसे ज्यादा हम हैं कि मॉर्निंग के लिए, बट क्या करें सर, खाली नहीं है, आपको मैथ भी तो पढ़ना है, इंग्लिश रीजनिंग सब पढ़ना है सर, टाइम होने की वजह से थोड़ा इशू आ रहा है, अदरवाइज आप 6 बजे आओ, कोई इशू नहीं सर, टाइम निकाल के थोड़ा सा मैनेज कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Next point, which of the following authentication method is used in ATM? Guys hi Prathamesh भाई, नमस्कार सर, गुड इवनिंग, प्रणाम भाई, प्रणाम, हर हर महादेव। अच्छा अविनाश सैनी बोले सर थोड़ा स्लो बोलो। अबे अविनाश भाई कितना स्लो बोलेंगे, स्लो बोलेंगे बड़ा टाइम चला जाएगा, बड़े सारे क्वेश्चन है। Guys, which of the following authentication method is used in ATM? Kripankar Shukla, मेरा इलाहाबाद घर है भैया, और बेसिकली हम इलाहाबाद से हैं, दैट्स इट, याद रखो। नहीं नहीं नहीं, कैश विड्रॉल होता है, डिपॉजिट की बात की जा रही है मनीषा कौर, वहां पे डिपॉजिट की बात की जा रही थी। देखो यहां पे डिपॉजिट की बात करिए, विड्रॉल की बात नहीं की जा रही है। हमने ऑप्शन जो है उसका ध्यान रखो। और यहां पे क्या है, पिन। और आपको बता दें, आपको कंफ्यूज करने के लिए ऐसे ऑप्शंस दिए जाएंगे बिल्कुल। डीएफए कुछ नहीं होता, पीएफए कुछ नहीं होता, ये होता है two factor authentication, two factor authentication, और ये होता है PIN. It's correct answer is option B, PIN. What is the full form of PIN? PIN का पूरा नाम क्या है? What is the full form of PIN? What is the full form of PIN? दोस्तों इलाहाबाद सर, जेएनवी इलाहाबाद जो भी है सर, प्लेलिस्ट बनवा लेते हैं सर, डोंट वरी। हाँ संग्राम भाई फटाफट जवाब दीजिए। सनंत कुमार सर बहुत सारे क्लासेस हो चुके हैं, आज पांचवा या छठवां क्लास है। गाइस फटाफट जवाब दो। Which what is the full form of PIN? PIN, PIN का पूरा नाम क्या है?
कुछ नहीं होता विनोद भाई, हमने बोल दिया डीएफए कोई मतलब ही नहीं है, बस ऐसे फंसाने के लिए आपको बता दिया मैंने। Richie exactly, exactly Richie, but follow नहीं हो रहा sir. Very good, personal identification number, very good, personal identification, identification number, well done, super, बहुत अच्छे। सो गाइस याद रखना पिन टू ए टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन वो होता है दो स्टेज में, दो स्टेज में वेरीफाई करता है, इसको टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन कहते हैं, आ, ऐसे याद रखना टू एफ ए कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट गाइस, ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि IBPS PO मेंस का क्वेश्चन है। IBPS PO मेंस दोस्तों आपको बता दें ऐसे क्वेश्चन कभी बदलते नहीं एक्चुअली, आपके ऐसे क्वेश्चन कभी बदलते नहीं। Postal index number, Venky, Venky it's not postal, it's personal identification number sir. Guys जवाब दीजिए। Uh, uh, what is, uh, what is steps should a customer take in case of failed ATM transaction at other bank, white label ATMs when his her account is debited? यानी कि आपने पैसा निकाला, पैसा कट गया बट पैसा निकला ही नहीं। जैसे मेरे साथ एक बारी हुआ था, आपको बता, बात बताएँ मजे की। हम बनारस में थे, उस समय मेरा ग्रेजुएशन चल रहा था थर्ड ईयर, बड़े पापा का atm था, मेरे को दिया उन्होंने, बोला कि जाके पैसा निकाल के लाओ। हम गए SBI में पैसा निकालने के लिए और पैसा निकाले और निकालने लगे, उसी समय पनौती इतनी थी कि लाइट कट गई। पैसा काउंट किया, डिस-, डिस्पेंस करने यानी बाहर निकालने से पहले क्या हुआ, लाइट कट गई और फटाक से बंद हो गया, सब कुछ गिनना भी बंद कर दिया। और मेरे अकाउंट से पैसा तुरंत मैसेज आया कि पैसा डेबिटेड है। हमने स्क्रीन वापस दूसरे बैंक से जाके, आ, मिनी स्टेटमेंट निकाला तो पता चला पैसा कट गया। सो गाइज ऐसी सिचुएशन के लिए हमें क्या करना चाहिए एक्चुअली? अच्छा, हमें इन्फॉर्म करना चाहिए banking अम्बुड्समैन उस एरिया के। अच्छा, inform the manager of the sponsor bank, inform the security guard of the ATM, inform the card issuing bank या कॉल बैंक मैनेजर। और दोस्तों यहाँ पे सबके जवाब आ रहे हैं, यहाँ पे कोई उल्लू नहीं बन रहा है। और आराध्या बोल रही है कॉल बैंक मैनेजर, और आराध्या सीधे बैंक मैनेजर। अगर कल को आप बैंक मैनेजर हो, हो जाते हो तब तो आप, तब तो आप तो बड़े परेशान हो जाओगे फिर तो लोगों का कॉल अटेंड करते करते। किम जोंग, आ, सर हम पीडीएफ शेयर कर दे रहे हैं, लेकिन डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ, आप उसको ज्वाइन कर लो sir, Telegram. Guys it's correct answer, सबका आंसर करेक्ट आ रहा है। तो inform the card issuing bank, very very good, well done बच्चों, बहुत अच्छे, सबके आंसर करेक्ट आ रहे हैं। और किम जोंग उन सर, आपको किम जोंग उन नाम नहीं है, किम जोंग कोरिया वाला बैक। अच्छा सर आपको पीडीएफ मिल जाएगी सर, डोंट वरी, आप अभी थोड़ा इश्यू चल रहा है टेलीग्राम में, आपको मिल जाएगा। ओके, या exactly it's correct answer is inform the card issuing bank. Guys next point को मूव करते हैं। Which next point, which among the following guys, which among the following is correct about brown label ATMs? दोस्तों इनमें से ब्राउन लेबल ATM के बारे में कौन सा सही है, जवाब दो।
कोई नहीं आराध्या, ये तो आपको एग्जाम्पल के तौर पे था, इसमें सॉरी वारी कुछ नहीं, सब साथ के हैं, कोई सॉरी नहीं, कोई कुछ नहीं, बस आप जवाब दो जो आपको समझ में आए, सोच समझ के जवाब देना बच्चे, ठीक है, ध्यान से। नमस्कार कुलदीप दत्ता सर, एग्जैक्टली जीतू भाई, फटाफट जवाब दो। और यहां पे लोगों का जवाब आ रहा है, यहां पे देखना, correct about brown label ATM. हाँ जूली, इसीलिए बच्चे बोले थोड़ा इशू चल रहा है। Okay very good very good. कुछ लोगों के जवाब आ रहे हैं बोथ, कुछ लोगों के डी, और कुछ लोग ए, कुछ लोग B. Guys it's correct answer याद रखना, इट्स करेक्ट आंसर याद रखना इसका होगा बोथ ए एंड बी। यार ब्राउन कलर atm का थोड़ी ना होता है भाई, ये तो हम ऐसे फंसाने के लिए अपने से ऑप्शन डाल दिए। It's correct answer is option D, both A and B. Exactly मेरे दोस्त, very good, super super. Sanju Samson sir आएगा सर, हाई लेवल क्वेश्चंस आएंगे सर, अभी बेसिक से चल रहा है भैया, तो बेसिक वाले क्वेश्चंस ही हैं तो इसमें, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट को मूव करते हैं। अच्छा ये क्वेश्चन बताओ, मजेदार क्वेश्चन है। Which, uh, which among the following definitions of ATM are incorrect? दोस्तों इसका जवाब दो, which among the following definitions of ATMs are incorrect, यानी कि निम्न से atm का जो डिफिनीशन है इनकरेक्ट कौन सा है, ये जवाब दो। हाँ हनी आई नो, 2FA कहां करता है, तो हमने बोला 2FA है ही नहीं ना, ऑप्शन था ही नहीं ना उसका, वो तो है ही नहीं, हमने पिन को तो टिक किया था। 2FA का हम बता रहे थे ऑप्शन होता क्या है एक्चुअली 2FA, हम वो बता रहे थे, हमने ये नहीं बोला atm में 2FA फॉलो होता है, कहां 2FA फॉलो होता है। चंदन भाई बी, फटाफट इसका जवाब दो जल्दी जल्दी। गाइस प्लीज सेशन को शेयर करो, एक दो क्वेश्चन और हैं बस। और दोस्तों जाते जाते आप सेशन को लाइक जरूर कर देना, लाइक करना बहुत जरूरी है। सी ओके, यहां पे क्वेश्चन निकिता जिंदल ई, ओके, सब लोगों का जवाब आ रहा सी। यार एक मिनट सॉरी, यहां पे याद रखना ये होगा पिंक लेबल atm, सॉरी ये पिंक लेबल है और ये ऑफ साइड, यहां पिंक लेबल हम हटाना भूल गए, दीज मतलब पिंक लेबल होगा, ठीक है। Pink label ATMs machine that are provided, यहां पे पिंक लेबल होगा, ये हटा दो ऑप्शन में, ये पिंक लेबल लगा दो यहां पे।
अगर हम पिंक लेबल लगाते हैं तो क्या होगा? अच्छा, अगर हम पिंक लेबल नहीं लगाते तो सी होता। ओके, अगर हमने पिंक लेबल लगा दिया तो यहां पे हो जाएगा क्या? नन। याद रखना यहां की कोई गलत नहीं है। क्यों? क्योंकि ऑन साइट atm ये भी सही है, ऑरेंज लेबल atm ये भी सही है, पिंक लेबल atm ये भी सही है, ऑफ साइट atm ये भी सही है। वेरी गुड, क्या बात है। यानी कि अगर क्वेश्चन को खेल लिया जाए क्वेश्चन के साथ तो आप लोगों को ये क्लियर हो जाएगा कि भैया आप लोग फंसोगे नहीं उसमें, आप लोग टिक करके निकल जाओगे। क्या बात है, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड दोस्तों, क्या बात है, वेल डन। ये आपका बेसिक वाला कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया दोस्तों यहां से, और well done, very good, super super super, very good. So guys आज के लिए फिलहाल इतना ही, एंड आई होप कि आपको मजेदार लगा होगा ये सेशन। सो दोस्तों कमेंट में जरूर बताना, और गाइस याद रखना सेशन को शेयर जरूर किया करो गाइस, और सेशन को लाइक जरूर करना, क्योंकि यही जमा पूंजी होती है, यही कमाई होती है एज अ टीचर, ठीक है। सो गाइस आज के लिए फिलहाल इतना ही। कल इसी टाइम पर गाइस याद रखना, कल 6 पीएम पर हम नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। आपको टॉपिक का आप देखना जाके adda247 में जाके देखना यूट्यूब पर कल का टॉपिक क्या है, आपके लिए सरप्राइज है। और कल का टॉपिक आप देखना वहां पर क्या पढ़ने वाले हैं। और हम लोग शाम में 6 बजे डेली मिलेंगे, डेली डेली गाइस याद रखना, मंडे टू सैटरडे। और गाइस इस बार आपको बता दें फिर से, सैटरडे को आपको 40 क्वेश्चन का एक सीरीज होने वाला है। याद रखना मेरे दोस्तों, 40 क्वेश्चन का एक सीरीज होगा जिसमें आपको एग्जाम, एग्जाम के जैसा क्वेश्चन देंगे हम आपको, इसी बेसिक से, इसी टॉपिक से जो हम लोगों ने अभी तक पढ़ा है। सो गाइस आप ज्वाइन करना ना भूलना, सैटरडे के सेशन को, मजेदार सेशन होगा। सो गाइस आपसे हम आपसे विदा लेते हैं, आज के लिए फिलहाल इतना ही। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, बाय, टेक केयर। घर में रहो, स्वस्थ रहो, अपने लोगों की सुरक्षा एंड देखभाल करो। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, bye, take care, thank you.